Bhadohi में एक मां की ममता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया। मामला जिले के गोपीगंज कोतवाली के मिर्जापुर तिराहे का है, जहां चूड़ी की एक दुकान पर एक महिला नवजात बच्चे को लेकर पहुंची और टॉयलेट जाने के नाम पर बच्चे को दुकानदार जावेद के पास छोड़कर चली गई। जब चार घंटे के बाद भी महिला बच्चे को लेने वापस नहीं आई, तब दुकानदार परेशान हो गया और दुकानदार इसकी सूचना पुलिस को देने लगा। वहीं मामले की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने आनन फानन में बच्चे को जिला अस्पताल लेकर पहुंची। फिलहाल बच्चा पूरी तरह स्वस्थ है। पुलिस ने नवजात बच्चे को बालक चाइल्ड लाइन को सौंप दिया। देखरेख के लिए बच्चे को शिशु गृह सोनभद्र भेज दिया गया।
ये बच्चा सुबह गोपीगंज में मिर्जापुर रोड पे वो जो तिराहा है वहीं पे एक चूड़ी की दुकान पे कोई महिला ले आई और वहाँ रख दी, कही कि मैं आ रही हूँ, मुझे पॉटी लगी है बहुत ज़ोर से, अभी मैं आती हूँ। दो तीन घंटे हो गए, चार घंटे हो गए, जब वो महिला नहीं आई बच्चे को लेने तो दुकानदार ने यहाँ थाने पे फ़ोन किया और थाने वालों ने हमको फ़ोन किया और चाइल्ड लाइन को फ़ोन किया। उसके बाद वहाँ पे इसका जिला अस्पताल में और गोपीगंज के हॉस्पिटल में इसका चिकित्सीय परीक्षण कराया गया। उसके उपरांत ये चाइल्ड लाइन, ये बाल कल्याण न्यायालय में आए और हम लोगों ने इसको सोनभद्र शिशु गृह में एम्बुलेंस।
फिलहाल पुलिस इस बच्चे की मां की तलाश में जुट गई, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर कैसे कोई मां या पिता अपने बच्चे को ऐसे दुकान पर छोड़कर जा सकता है। Punjab केसरी टीवी के लिए Bhadohi से महेश कुमार की रिपोर्ट।